नमस्कार दोस्तों गुरुकुल अकेडमी में आप से का स्वागत हैं दोस्तों आज हम आप लोग के लिए जीके के टो फिफ्टी कुशन्स लेकी आई हैं जो बार-बार प्रिक्षा में पोचे जाते हैं अगर आप लोग किसी भी एक्जाम के तियारी करें जहां पर जीके एक सब्सक्राइब करें अगर आपके वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंस की पास शेयर करें जो लोग पहले बार आई हैं जल्दे से आपर फ्राफट चैनल सब्सक्राइब करेंगे साथ ब्लाइकन पर बेक्लिक कर लेंग और एक कुशन काउंसर देने के लिए आपको पांच सेगिंड का वक्त मिलेगा उसके बाद हम आप काउंसर बता देंगे फ्रेंस चिया दखना किसी भी एक्जाम के अगर आप लोग त्यारे करें तो मोग टेस्ट बहुत जरूरी है तो फ्रेंस इस टेस्ट को अंतर जूर देजेगा ठीक है चलिए का कुशिन स्टार्ट करते हैं हमारा पहला कुशिन देखिए ब्रेबोर्न स्टेडियम कहां इस्तित है सब लोग जवाब देंगे जल्दे से कहां है ब्रेबोर्न स्टेडियम ब्रेबोर्न स्टेडियम का है मुंबई में है फ्रेंस या दखना आप ऑटरा का शम्बंद किस राजय से है he açम के उट्राखनौ से है उत्रा खंड से है तो भी रहेगा राज्या उत्रा खंड बिल्कुर फेंस एक्जाम में आ जाए उत्रा खंड के राज़ दने का है देहरा दोन में है तो स्थापना का वोई थी उत्रा खंड की 2000 में स्थापना हुई थी यह भी आप लोग याद अखना ठीक है चलिएगा फिर महराजा अगर देए प्रिशकार चैत्रा खंड राज्य हो जाएगा डंक सफिर्ट से छाथ हमी एक्जाम में राजीरा पूसे जायरे में में है उत्र पर्देश में अस्टी यह कुछन एक्जाम में कहें पर आता है नेक्स्ट है उमेद भवन पैलेस कहा है अगर आपना भी तक वीडियो को लाइक करेंगे अपने फ्रेंस की पास शेयर करतेंगे ताकि उस लोग और यहां आएं वो भी अपने एक्जाम की त्यारिक अच्छी से आके बढ़ा लें उमेद भवन पैलेस कहां है जोदपूर में है सी हो जाएगा रेट आपनाम है किसका को लकाता का भोगलिक उपनाम है डायमंड हरवल दी होगा रेट आपनाम को लकाता देखिए नेक्स्ट कूशिन देखिए गोवा राज्य की अधिकारिक भ भाफर जी बहुत से त्यारिक गोवा राज्य की अधिकारिक भाषा कोंकनी है डी हो जाएगा रेट आउसर कोंकनी बिल्कुर फिंस गोवा के राजदानी पनजी है का है पनजी में है गोवा के राजदानी गोवा की स्तापना 1987 में 30 मए 1987 को हुई थी वही राजेपल सत्यप हाल लिक हैं मुखे मंतरी पर्मोध सामयंत तहें याद रखना अच्छे से आप लोगे कोश्वन का अपर एकजाम में आते हैं डेकिये नेक्ष्ट इलाहबाद का पुराना नाम क्या है सब लोग जवाब देंगे जल्ले से इलाहबाद का पुराना नाम क्या है सब लोग जवाब देंगे फ्राफर जी बहुत अच्छे त्यारी है बहुत अच्छे रिश्पोन जी आपका इलाहबाद का पुराना नाम प्रियाग है क्या है इलाहबाद का पुराना नाम क्या है प्रियाग यह रहेगा रिटानिशर वर्तमान में क्या है वर्तमान में प्रियाग राज है वर्तमान में फ्रेंस इलाहबाद का नाम क्या हो गया है प्रियाग राज हो गया है या दखना अच्छे से प्रियाग राज अब लगबग हर जगह पे प्रियाग राज ही मलब एक्जाम में आता है ठीक है प्रियाग राज ही दिया होता है इलाबाद के जगह पे तो एक्जाम है कि प्रियाग राज का प्रानाम क्या है तो इलाहबाद है, इलाहबाद गयाना नहाँ की है, प्रिया गराज है प्रिया गराज है, देखिं, नेक्सट भरतपुर नेशनल पार्क का नया नाम क्या है सब लोग जवाब देंगे फ्राफट क्या है, जल्ली से बताएंगे ब्रतपुर नेशनल पार्ग का नया नाम है केवलादेव घाना राश्टिफ पार्क जोकि राजस्थान में है ब्रतपुर नेशनल पार्क का है राजस्थान में ठीक है तो डी हो जाएका इंडां शेयर जब देंगे फ्रापट राजपूत राजे मेवाड के राज़ने कहां थी चितोड में थी कहां चितोड में थी यह रहेगा रहेट आंशर चितोड देखे नेक्स्ट कठपुतली किस राजे का परमुख लोक नरिती है कठपुतली किस राजे का परमुख लोक नरिती है अरजस्थान का परमुख लोक नुरिते है कठ पुतली भी रहेगा रहेट आंशर ठीक है देखिए next हैदराबाद और सिकंदराबाद सहर किस जील से जुड़े हुए है सभी का आंशर आना है चाहिए हैदराबाद रुशिकंदराबाद जुड़े हुए किस जील से हुशेन सागर जील से जुड़े हुए है डी हो जाएगा रेट आंशर हुशेन सागर जील देखे काकुलत जल्परपात बिहार के किस जीले में इस्तित है किस जीले में नवादा में है c होगा, red answer, नवहादा, देखी, next है, नहिरू प्रवता रोहं सिंस्तान किस राज्य मिस्तित है, सब लोग जुब आप देंगे जल्दी से, नहिरू, प्रवता रोहं सिंस्तान किस राज्य मिस्तित है, ओत्राखंड में है, डी हो जाएगा रेड आंसर ओतरा खंड ठीक है देखिए next बटकल बंदरगा कहां पर है बटकल बंदरगा कहां है जी फ्रेंज़ बिलकुल कहा है करनाटक में है बटकल बंदरगा यह रहेगा रेड आंसर करनाटक next है चिराओ बांसनरिते किस राज्ये से फ्रेंस यादखना मुख्य मंत्री जो रम थंगा हैं गवन रहें पिएस स्रीध्रन पिल लाई ठीक ना यादखना चैसे आप लोग चलिएगा फिर नेश्कुशी ने कि क्या है हजरत बल दरगा कहां आवस्तित है जी बिल्कुल जम्मो कस्मेर में सी रहका रेटान से जम्मो कस्मेर अगला कोशन देखे का कि भारत में पर्थम नगर पालिका की स्तापना कहां हुई थी जी चेने में हुई थी भी रहेगा रेट आप जरे चेन नहीं याद धख लेंगे कि भारत में प्रथम निगर पाली का किस ताफना कहा हुई थी चेन यहीं में हुई थी लेजिए अगला कोईशने सहारिय किस राज्य का सस्थी नृत्य है किस राजे का सास्तरिन रिते है सहारिया से भी लोग जवाब देंगे फ्रापट किस राजे का है बिल्कुल सहारिया है असम का सास्तरिन रिते किसका असम का तो ए रहेगा रेट आँसे यहां प्रसों में या दखना एक्जाम में आए असम की राजने काई दिसपूर में है काई दिसपूर में राजबासा असम में आ है ठीक ना यादखना सतापना कवे थे समकी 26.1960 को हुई थी ठीक है राजेपाले जगदिस मुखी सीम कोने सिरबादन सोने वाल 14 सीटे लोक्स बाकी है 126 सीटे विधान सबा है बताएंगे पमर कहां नाशिक में है गोदावरी नदे का उद्य कम स्थल ए रहेगा रहे रहेया न अशिक- dat इस बीञए राजवस्ता के शुरुत कहां हुई थी छिए बहुतर सब्सवाब द sack से यह कुछन आपके लिए हॉम्वर्क है बताएंगे जल्दे से भारत में पहले बार पंचाई तर जवस्ता के शुरुवात वह कब असे हुई थी आपके लिए होमुर्क है सिर्फ बताएंगे जल्दे केंद्री चमडा अनुसुन्दान सेत्र कहां अवस्तित है तो ए रहेगा रहेगा रहेट अनुसुन्दान के अनुसुन्दान शेत्र कहां है ऍट भारत में काज उत्पादन में अगरनी राजिक कोण साहि Africa सब लोग जो आप देंगे जल्दे से भारत में कार्जव उत्पादन में अगरनी राजे कौन शाहे केरल है सी होगा रेट आंशर केरल बिलकुल फ्रेंज से आप लोग अच्छे से याद रखना केरल ठीक है सी रहेगा रेट आंशर अगला कोश्चन देखिए संथालो की सबस से अधिक जन्षिंख्या किस राजे में है बिलकुल किस राजे में है जार खन में है सी होगा रेट आंशर जार खन नेक्स्ट है तेर्थस्तल अमरनात किस राजे में है अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक ने कैसे विलो फ्रापट वीडियो को लाइक करेंगे अपन नेक्स्ट लोसुंग त्योहार किस राजे में मनाया जाता है लोसुंग त्योहार किस राजे में मनाया जाता है किसमें सिक्की में मनाती है लोसुंग त्योहार जिया बिलकुल आप लोग याद रखलेंगे लोसुंग त्योहार मनाया जाता है कहां लोसुंग त्योहार सिक्की में मनाया जाता है बिलकुल आप लोग अच्छे से याद रख लेंगे ठीक है तो भी रहेगा रेड आन शूर देखिए नेक्स्ट हजरत निजाम अदिन ओल्या की दरगा कहां इस्तित है जी फ्रेंस ब्लोक जाब देंगे फटाफट जी हजरत निजाम अदिन ओल्या की दरग कहां इस्तित है कहां दिल्ली में है याद रखना डी हो जाएगा रेड आनसर दिल्ली बिलकुल फ्रेंस हजरत निजाम अदिन ओल्या की दरगा कहां इस्तित है दिल्ली में है डी ओफ्सन हो जाएगा रेड आनसर यहां पर दिल्ली याद रख लेंगे अच्छे से आप विसु सांती स्टूप जी फ्रेंस सिब लोग जवाब देंगे फ्राफट जी बहुत अच्छे तयार हैं सिब लोग जवाब देंगे फ्राफट विसु सांती स्टूप कहां इस्तित है सिब लोग बताएंगे फ्राफट कहा है बिलकुल फ्रेंस विसु सांती स्टूप राजसगिर, याद रखना अच्टे है इच्छे से है क्या है cut फ्रेंस एक बात आप लोग याद अखना मोग टेस्ट के बिना आप लोग किसी भी एक्जाम को क्वालिफाइर नहीं कर पाएंगे तो मोग टेस्ट अवस्य लगाया करें और फ्रेंस इससे अच्छे अच्छे मोग यहां पर लेके आने वाले हैं अब आप लोग इस उबले हो जाएगा रेटाइवाद का मिस्तित है clean बिल्कुल फ्रेंस मरमो गाउं बंदरगा गोवा में है यह हो जाएगा रेट आंसर गोवा ठीक है नेक्स्ट जली कट्टू खेल बिल्कुल फ्रेंस जली कट्टू खेल किसे राजे से संबन्द है सब लोग जब देंगे जली कट्टू खेल का संबन्द किसे राजे से है किसे तमिलनाडू से है तो भी रहगा रेट आंशर तमिलनाडू से है जल्ली कटू खेल का संबंद याद रखना किसे तमिलनाडू से एक्जाम में आई तमिलनाडू कराजने का चेर नहीं में है राजे पाल बनवरल प्रोहित हैं और के पलाने स्वामी मुख्य मंत्री है याद रखन 39 सेटे हैं लोक सबागी विदान सबागी सेटे 235 हैं याद रखना आपके एक्जाम में कोश्चन आ सकता है अगला कोश्चन है नाम दफ़ा वन्य जिव अभ्यारने किस राज्य में है किस राज्य में है अरुनाचल प्रदेश में है नाम दफ़ा वन्य जिव अभ्यारने सी हो जाएगा जिरेटानिशर याद रखना चेश ठीक ना नाम दफ़ा वन्य जिव अभ्यारने किस राज्य में है अरुनाचल प् कौन सा है उत्र प्रदिस की बाद बड़ी सिंख्या में लोकसबा संसदों को भीजने वाला राज्जी कौन सा है महारास्टर है तो भी रहेगा रैट आंसर महारास्टर याद खना चीशे महारास्टर ठीक है एक्जाम में आ सकता है देखे आगए चलेगा इस रो का मुख्याल और में दोक्टर के सिवान दोक्तर के सिवान में अध्यक्स कंड तैपन खापना होई थी यादख लएग एक चैसे है इस रो इंडियन स्पेस रिशर्च और्गी माईजएशन ये फुलफैージ नाज सिलो की देख्या चले चार मीनार कहां च्थ किनियाल का आंiden लानाना जहीं Чार मिनार का हैं चार मिनार का हैं रेट आंशिरius बिल्कुर फ्रेंश यहाद रहेगा लिए रहें पर चार मिनार का हैं चार मिनार रहे ऑफ्सिन नबर यह रहे हैं रखे लेंगे ऐर रिट आंश दो 2023 यहाद रेका प्रफ Bardzo अग्रनी राजे को छाये बिलकुल कोने आंदर पर्देश थे हैं तो डी होगा रेट अंदर पर्देश बिलकुल यूरेनियम उत्पादन उत्पादक अग्रित अंदर पर्देश दी रहेगा रेट अनिशimaan है कि भारत के किस राजे में इसाइयों की जन johnsonất cultural him Vernon अतिक एसाईयों की जण ग्या पर्चत सभ सी अधिक है किस राजे में है नागा लेंड में डि होगा रैडांचर नागा लेंड बिल्कुल फ्रेंस्ट आप लोग याद अख लेंगे भार्त की किषेटरस्थल भारत के किस राजे में स्थित्ष है अगला कोश्जन है कुरुछेतरस् देखे। चंडी गड़ में की श्रजन करता को से लोग जीघें से चंडी गड़ में इस्तित रोड़ गार्ण के सौंज करता कौन थे रहेगा रेट आयट आइसर नेक चंड पुषकरजील कहां है पुषकर जील कहां इस्तित है कहां है अजमेर में है पुषकर जील भी हो जाएगा रेट आउसर याद अख लेंगे पुषकर जील कहा है अजमेर में है बिलकुर फ्रेंस आप लोग अच्छे से याद रखना ठीक है ना देखेंगा नेक्स कुशन है यहां दिया हुआ ज़स्तित्ला रण है, मल्टी आरट केंद्र भारत भारत भाल कहा है इस्थित्त है, लोग जो लोग भी बहुताई कंद्र भारत भावन करीजित्तित्त आ को डिया कि अहां मल्टी गोशा나ं से पूस दो शियर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहां आ जाएं वो भी अपने एक्जाम के तियारे को अच्छे से आगे बढ़ा लें सब्सक्राइब लोग लाएक करेंगे आपने फ्रेंज के पास शियर करेंगे बलको लेकि यहां दिया हुआ इनोंने कि गोल कुंडा का जो किला है किस राज्य में स्थित्स अंद्र परदेश में तो डि होगा राइड आज़न्श्र अंद्र परदेश बिल्कुल आप लोग अ कि जानवर के लिए है गेंडा के लिए C रहेगा रेट आंसर गेंडा ठीक है देखिए next हैदराबाद किस नदी के तठ पर बशा हुआ है हैदराबाद किस नदी के तठ पर बशा हुआ है किस के तठ पर बशा हुआ है मोसी नदी के तठ पर बशा हुआ है हैदराबाद डी होगा रेडांशर मोसी नदी बिल्कुल आप लोग अच्छे से याद दखना डी होगा रेडांशर देखिए नेक्स्ट मेटूर बांद किस नदी पर बनाया गया है बताएंगे जल्दे से मेटूर बांद किस नदी पर बनाया गया है किस पर बनाया गया है कावेरी पर बनाया गया है जी फ्रेंस बिल्कुल आप लोग याद दख लेंगे ठीक ना मेटूर बांद बनाया गया क किस पर कावेरी पर बनाया गया है मेटूर बांद जी यहां बिलकुल फ्रेंस आप लोग अच्छे से याद रख लेंगे एहोगा रेडांसर कावेरी अगला है साथ टापों के सहर के नाम से किसको जाना जाता है साथ टापों के सहर के नाम से किसको जाना जाता है सब लोग जवाब देंगे फ्रावर किसको जाना जाता है किसको जाना जाता है मुंबई को जानते है डी होगा रेट आंसर मुंबई याद रखना देखे आगे चलिए अलमाठी बांध किस नदी पर बनाया गया है बताएंगे जल्ले से फ्रेंस आप लोग अलमाठी बांध किस नदी पर बनाया गया है कृष्णा पर बनाया गया है बी रहगा रेट आंसर कृष्णा देखे answer उत्रा खड़ देखिए next देखिए यहाँ दिया है कि half girlfriend पुष्ट के लेखक कोन है सब लोग जवाब देगे फ्राफ़ट कोन है जल्दे से जिफरेश बिल्कुल लिखिए half girlfriend पुष्ट के लेखक है चेतन बगगद कोन है चेतन बगगद है या दखना half girlfriend पुष्ट के लेखक यह रहेगा रेटांसर चेतन बगगद next देखिए चलेगा कि पुष्ट नसबंदी को क्या कहा जाता है जब लोग जवाब देंगे जल्दे से पुष्ट नसबंदी को क्या कहते हैं क्या कहते हैं जी पुष्ट नसबंदी को अगली वीडियो में क्लिर के जाएंगे और जो लोगों पहली बार आई हैं जल्दी से आप लोग फ्राफट चैनल लोग सिस्क्राइब करेंगे साथ में बीर आइकन पर भी कलिक कर लेंगे जी यहां पर क्लास डेरी होती हैं सुबह से लेकर शाम ते क्लास सलती हैं तो फ्रें